So what is up, what is up guys, welcome to the channel and a happy new year. ये है इस साल का पहला वीडियो इस चैनल पे एंड आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूँ मेरे financial goals क्या है। I hope ये थोड़ा सा आपको शायद आइडिया ही दे दें और कुछ नहीं तो नहीं तो एक व्लॉग ही बन जाएगा जो हम 2023 में मैं चेक कर पाऊँगा बेसिकली कि मैंने कैसा किया है। पहले मेरा जो प्लान था गाइज, ये गोल्स शेयर करने का प्लान था कि फाइनेंस वाले जो गोल्स हैं मैं फाइनेंशियल फंडा चैनल पे शेयर करूं, बट मैं यहाँ कर रहा हूँ because I think यहाँ पे ज़्यादा लोग हैं तो ज़्यादा लोगों तक ये मैं पहुँचा सकता हूँ। एटलीस्ट मेरे गोल्स हैं। I don't want you to do the same, पर थोड़ा सा शायद आइडिया हो जाए इसलिए। बाकी और बहुत सारी चीज़ें हैं जो financial funda channel grow with Shivam पे भी आने वाली हैं, तो वो दोनों चैनल्स भी आप ज़रूर चेकआउट करें। लिंक सबके आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। मैंने ग्रो विद शिवम पे ऑलरेडी हेल्थ, वेल्थ और नॉलेज, ये तीन कैटेगरीज मैंने सेट की हैं 2022 के लिए मेरे लिए, जिनको लेके मैंने गोल्स वगैरह शेयर कर दिए हैं ऑलरेडी। ये सिर्फ फाइनेंस वाले गोल्स की हम बात करेंगे। तो हियर मैंने यहाँ पे निकाल के रख लिए हैं। तो पहले first in the finance category हम बात करते हैं, वो है try to buy all the major dips. तो मेरे से 2021 में इनिशियली दो डिप मिस हुए हैं। एंड मेजर डिप्स का मतलब है, देखो छोटे डिप्स तो मेरे वॉल्ट के थ्रू अपने आप हो जाते हैं। मेजर डिप्स का मतलब है जहाँ पे बिटकॉइन 20% की रेंज में गिर रहा है, and what that does is उस टाइम के लिए मुझे कैश रखना बहुत ज़रूरी है, मेरे वो डिप्स मिस नहीं होने चाहिए। सो ऑफ कोर्स फॉर्चुनेटली यहाँ पे वॉल्ट की वजह से काफ़ी हेल्प हो जाएगा। 10% पे बाय द डिप लगाया है, बट 10% के जो ऊपर के हैं उसमें वो बाय द डिप दोबारा नहीं चलेगा क्योंकि मैंने वंस अ डे लगाया है। तो मुझे मैनुअली चलाना है और मैनुअली चलाने के लिए मुझे रेगुलरली प्रॉफिट बुकिंग करनी पड़ेगी। तो this comes second thing automatically बन जाता है कि प्रॉफिट बुकिंग बहुत ज़रूरी हो जाएगी मेरे लिए, सो that मैं जो है डिप्स को बाय कर सकूं। क्यों यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग ज़रूरी होगी और मेरे पास ज़्यादा कैश नहीं होगा, उस पर भी आएंगे, वो नेक्स्ट टू नेक्स्ट गोल आने वाला है। नंबर टू गाइस, और बाय द वे मैं ठंडी है इधर काफ़ी आज, नॉर्मली नहीं होती है, आप नोटिस कर ही रहे हो। Number two guys, which is invest at least 20% of my income. X income कुछ भी हो, ठीक है, चाहे वो 5 लाख हो, चाहे 10 लाख हो, चाहे 20 लाख हो, जो भी मैं कमाऊँ 2022 में उसका 20% मिनिमम इन्वेस्ट होगा। सो 20% इन्वेस्ट होगा, 20% सेव होगा, 60% खर्चा मैं चला सकता हूँ अगर मुझे चलाना है। होपफुली उससे भी कम में मुझे खर्चा चलाना है। Twenty percent invest, twenty percent save. अब ये 20% जो इन्वेस्ट हो रहा है गाइस, उसमें से मेरा प्लान ऐसा है कि सेवन एंड हाफ परसेंट जो है वो क्रिप्टो में जाएगा, ट्वेल्व एंड हाफ परसेंट जो है वो स्टॉक मार्केट्स में जाएगा फॉर 2022। सो ट्वेल्व एंड हाफ एंड सेवन एंड हाफ, तो 20% मिनिमम यहाँ पे इन्वेस्ट करना है। इसी तरह के कुछ रेशो में मैं जो है यहाँ पे प्लान कर रहा हूँ।
नंबर तीन गाइस, नंबर तीन एक ऐसी चीज़ है जो मैं अभी मेंशन कर रहा था कि यार क्यों मेरे पास फंड्स का थोड़ा कमी हो सकता है। So another thing that I want to do in 2022 is मैं मेरा जो इमरजेंसी फंड है उसका साइज़ बढ़ाना चाहता हूँ। मेरे पास इमरजेंसी फंड कंपैरेटिवली जो है छोटा रह गया है, and that means basically cash, या तो वो लिक्विड फंड्स में या बैंक अकाउंट में, तो वो मैं थोड़ा सा उसका साइज़ बढ़ाना चाहता हूँ because you guys know I am also married, turning 29, lots of things in store for 2022 and I want more cash at hand, I want more accessible money जो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा लेट भी हो रहा हो तो 30 मिनट के अंदर अंदर मिल जाए, इसलिए liquid funds. Of course I always have credit cards, right? And मैं क्रेडिट कार्ड्स यूज़ करता हूँ। I I suggest using credit cards properly क्योंकि उनका फ़ायदा बहुत होता है, बहुत पैसा बना सकते हो, बट ओनली प्रॉपरली। फालतू का लोन लेके credit card is is a mess. But either ways coming back to the point, यहाँ पे इमरजेंसी फंड में मैं जो है फंड्स अमाउंट जो है वो बढ़ाना चाहता हूँ। एंड नॉर्मली मेरा इमरजेंसी फंड का जो मेजर पोर्शन है वो लिक्विड फंड्स के अंदर ही रहता है, बैंक अकाउंट में नहीं रहता है। Moving on guys, moving on to next which is number four, which is feel free to spend on high quality items. ये मेरे से uh, पिछले कुछ सालों में गलती हुई है। दिस इज ऑल्सो समथिंग जिसमें मेरी वाइफ मुझे सजेस्ट बार बार करती है, यार you buy once and you buy high quality, right. इसका एग्जाम्पल आपको बहुत सारी जगहों पे दिख जाएगा मेरी लाइफ में अगर मैं वैसे दिखाना स्टार्ट करूँ तो, but either ways whatever that point may be, point is कि हाई क्वालिटी आइटम्स पे स्पेंड करना है जहाँ पे आई कैन अफोर्ड। अगर मैं नहीं अफोर्ड कर सकता तो ज़बरदस्ती नहीं करनी है, but if I can afford it and I need that item तो मुझे उसकी बेस्ट पॉसिबल क्वालिटी जो मेरे बजट में आ रही है वो लेनी है। एंड अगर थोड़ा सा मुझे पाँच परसेंट दस परसेंट बजट एक्सटेंड भी करना पड़े एक महीना रुक के, तो I have to do that and invest in quality जो मुझे सालों साल चले। इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल हो सकता है माइक्रोफोन। I made sure कि मैं माइक्रोफोन पे अच्छा पैसा खर्च रहा हूँ, मेरे ऑडियो सेटअप पे अच्छा पैसा खर्च रहा हूँ। चलो जो इंटरफेस वगैरह है वो तो पुराना है, but mic I could have very well bought something like Boya for five thousand rupees, but मैं वो एंड पे नहीं गया। What I did not do is चालीस हज़ार का एस एम सेवन बी ले लिया। This is a very good microphone, Rode का है एंड मेरा रोड का एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा रहा है। मेरे पास रोड का एक और माइक है पिछले छः साढ़े छः साल से, uh, तो very very well and constructed, तो काफ़ी अच्छे हैं। तो यहाँ पे मैंने ये for example this mic is ten thousand, lens है, lens I could have also gone cheaper, but मैं वो नहीं किया, uh, काम चलाऊ नहीं किया। लेंस इज ऑल्सो अभी पैंतीस हज़ार almost thirty three thirty four thousand का लेंस है, सो एक्सपेंसिव। uh, थोड़ा दुख होता है, थोड़ा झटका बैठता है वॉलेट को, because I could invest that money, but I think it is very very important. Plus ये बिजनेस वाली साइड में है, यूट्यूब कर रहा हूँ, नीडेड है, वेल नीडेड है। एंड आई थिंक आप लोगों ने समझ ही लिया होगा कि यहाँ पे कुछ तो नया चल रहा है, पीछे का बैकग्राउंड और ये सब देख के, और टू के में वीडियोस आ रहे हैं, right. I could very well upload videos four K में भी अभी विद दिस सेटअप, बट वो मैं करता नहीं हूँ क्योंकि वो प्रोसेसिंग को फिर बहुत टाइम लग जाता है यूट्यूब पे। ऑलरेडी ये वाले आधा पौना घंटा लेते हैं प्रोसेसिंग को। एनीवेज, हाई क्वालिटी आइटम्स।
Number five, build at least two new substantial income streams. तो मेरा पिछले छः साल से प्लान जो मैं कैरी आउट करता आया हूँ कंसिस्टेंटली, वो ये करता हूँ कि मेरी Income स्ट्रीम्स बनती रहें, चाहे वो मेरी बुक है, चाहे कोर्सेज हैं, चाहे स्किल शेयर का कोर्स है जो मुझे पैसा ला के देता है, राइट, अराउंड फ्रीलांसिंग, अब चाहे Udemy का मेरा कोर्स है, राइट। तो I want to build two new substantial income stream. Substantial का मतलब है इतना कि मेरा एक Income स्ट्रीम में से खर्चा निकल सके। नाउ सब्सटैंशियल में एक मेरा प्लान ऐसा है कि जो मेरा Udemy का कोर्स है उसको मैं थोड़ा ज़्यादा पुश करूंगा। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अभी दो दिन, आज का दिन और कल का ही दिन बाकी है, Udemy के कोर्स पे आपको डिस्काउंट मिल सकता है। न्यू ईयर पार्टी जो है वो कोड है सिक्स फोर्टी रुपीज़, इस सिक्स फोर्टी के नीचे कभी नहीं जाएगा ये कोर्स। तो six forty is the minimum that you will get. Link description में है। So I will not only promote it but मैं उसके अराउंड भी चीज़ें करूंगा। सो उस Blockchain टेक के ऊपर वो कोर्स है, Blockchain के बेसिक्स के ऊपर वो कोर्स है, Fundamentals के ऊपर कोर्स है, माइनर्स क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें हैं। So I start building stuff around that. तो मैं थोड़ा सा उस एजुकेशन वाली साइड पे एक चीज़ बिल्ड करना चाहता हूँ, एक Income स्ट्रीम बिल्ड करना चाहता हूँ। And the point is also not just income stream, the point is कि जितने ज़्यादा लोगों को जितनी ज़्यादा वैल्यू पहुँचा सकूँ, क्योंकि वो हो गया तो Income स्ट्रीम अपने आप अपना ख्याल रख लेती है। बट उसके साथ मैं एक और Income स्ट्रीम जो है सेटअप करना चाहता हूँ 2022 में, which gives me a lot of flexibility in life. I think बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे जैसे एज बढ़ता है, जैसे जैसे फैमिली uh, बढ़ती है, वैसे वैसे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। आप अगर कॉलेज में हो it's a very different situation, if you are married it's a very different situation, आपके अगर बच्चे हैं very different situation. So we have to plan for all of those phases and this income stream part is one of those. Uh, and substantial होना चाहिए is what I mean. So substantial में मतलब आप पकड़ लो मेरा एम ऐसा है कि ऐसे Income स्ट्रीम्स जो मुझे पर Income स्ट्रीम मंथली कम से कम एक लाख रुपए यहाँ पे जनरेट करके दे रहे हैं मंथ का। So aiming for at least two lakhs a month, hopefully I am able to touch that. Last guys which is I think maybe हो सकता है, मे बी नहीं हो सकता, I am to be honest not sure, बहुत ही अनसर्टेन है। That is I am aiming to get at least one commercial property. अभी कमर्शियल प्रॉपर्टी में क्या है, कमर्शियल प्रॉपर्टी का मेरा मतलब ये नहीं है कि एक पूरा बिल्डिंग का एक फ्लोर खरीद लिया। Commercial property is like a very small shop, ठीक है। अगर वैसे हम देखा जाए इन्वेस्टमेंट साइड से I can do that now, but I don't want to, I want to have a big chunk of cash and वो कैश जो ये Income स्ट्रीम से आएगा उसमें से कुछ पार्ट उधर इन्वेस्ट होगा, मोस्ट प्रॉब्ली वो लोन पे ही होगा, क्योंकि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो कंपैरेटिवली अभी भी चीप है, specially with Covid and everything जो चल रहा है। uh, जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो इतने बड़े नहीं है on this kind of loans. Of course taking a loan makes more sense. तो एक medium size, small to medium size shop जो एक रेंट पे दी जा सके, that is something that I want to add. I don't have any real estate, frankly बोलूँ तो इतना पैसा मेरे पास पर्सनली कभी हुआ नहीं है कि मैं Real Estate ले पाऊँ। तो वही मैं अब इस साल में एम कर रहा हूँ कि मैं इतना तो पैसा बना सकूँ कि I am able to afford something and then at the same time मेरे Income स्ट्रीम्स ऐसे हों कि जो उनका ई एम आई वगैरह को भी यहाँ पे पुश करके अफोर्ड कर सके। So that is another goal of mine. So ये छः चीज़ें मैं यहाँ पे 2022 के लिए प्लान कर रहा हूँ। One, buy all major dips. Two, invest at least 20% of my income. Three, emergency fund का साइज बढ़ाना है, have more, have more cash at disposal. Number four, build new substantial, two new substantial income streams. Number five is quality, high quality items पे मुझे स्पेंड करना है। सस्ता रोए दो बार, पाँच बार, दस बार, और महंगा रोए सिर्फ एक बार। And last is I am trying, and इसमें मैंने लिखा भी है यहाँ पे aim to get, because I know it might not be as straightforward as, as saying it. कहना आसान होता है, uh, करने के टाइम पे डिपेंड्स, बिकॉज यहाँ पे आर ओ आई भी मैं देखूँगा, हो सकता है मुझे उस टाइम पे बिटकॉइन बहुत अच्छे डिप में मिल रहा हो, राइट। तो अगर दो या तीन लाख रुपए की बात है and I have that chunk saved over a few months, depends, situational है, बट एम यहाँ पे मैंने लिखा है। अब इसमें हेल्थ और नॉलेज रिलेटेड भी गोल्स थे, वो आप जानना चाहते हो तो ग्रो विद शिवम चैनल पे आपको इसका वीडियो मिल जाएगा आने वाले कुछ दिनों में। एंड 2022 में फाइनेंशियल फंडा चैनल है, स्टॉक मार्केट फंडामेंटल्स, फाइनेंस, पैसा बनाएं कैसे, बिकॉज अब मेजर चंक इज और मेजर चंक ऑफ क्वेश्चन जो आप लोग मुझे पूछते हो, यार डिप बाय तो सही है बट डिप बाय के लिए पैसा कहाँ से लाए, और मैं बोलता हूँ प्रॉफिट बुकिंग और इनकम, राइट। तो हम इनकम के बारे में बहुत ज़्यादा बात नहीं करते हैं इस चैनल पे। इनकम की बात करता हूँ तो व्यूज़ ही नहीं आते हैं, फिर चैनल ही डूब जाता है। तो that is not what I want to do. वो सारा जो कंटेंट है, भर भर के कंटेंट आपको मिलेगा फाइनेंशियल फंडा चैनल पे। I have team setup with multiple people in it, तो मेरे पास literally content research and content writing side से there is one person on board, Sagar, Adarsh तो मेरा पार्टनर है ही है बहुत सालों से। Then there is also Yagya who is editing the videos on financial funda and grow with Shivam, and hopefully इस चैनल पे भी uh, हम यज्ञ की एडिटिंग स्किल्स को यहाँ पे टेस्ट करेंगे आने वाले कुछ टाइम में। The only problem with crypto is guys कि वीडियो बना के इमीडिएटली अपलोड करना पड़ता है, तो वो एक टाइम नहीं होता वहाँ। वो दोनों चैनल्स पे what I can do is I can make a video, wait for even a week, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, राइट। और अगर कोई ऐसा वीडियो है जो प्राइस डिपेंडेंट है या मार्केट सिचुएशन डिपेंडेंट है तो मैं डायरेक्ट बना के अपलोड कर देता हूँ उन दोनों चैनल्स पे। तो एनीवेज आप वो दोनों चैनल्स के लिंक भी जो है आपको नीचे मिल जाएंगे। बाय द वे अगर आप पंजाबी हो तो तुसी पंजाबी बोलते हो, फाइनेंशियल फंडा पंजाबी चैनल भी आपा पाता है। तो फाइनेंशियल फंडा पंजाबी चैनल भी यहाँ पे है, जहाँ पे अभी मैं शॉर्ट्स कर रहा हूँ, बट जैन एंड तक मैं उस पर प्रॉपर वीडियोस भी करने लगूंगा पंजाबी में, around market, around crypto, around stocks, around all of those things. तो वो भी आपको काफ़ी सारा कंटेंट उस चैनल पे यहाँ पे मिल जाएगा। दैट्स इट गाइस, होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, and as always like button भी मुक्का मार के सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा guys. This is Shivam signing off. आप लोगों को मिलते हैं अगले वीडियो में guys. A very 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 happy new year and have an amazing amazing 2022. Bye bye.